और आज हम लोग बेंग साख तोड़ने आए हैं यह देखे और उनको लड़की कुमली खाने दिपू से संपत करें तो गाइज मेरा नमबर नोट कर लिजेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे तो गाइज वेलकम बाक टो मैं यूट्यूब चैनल और आज हम लोग बेंग साख तोड़ने आए हैं यह देखे और चले दोस्तों आपको दिखाते हैं बेंग साख कैसे तोड़ा जाता है इदर देखे तोड़ रहे हैं तो गाइज हम लोग इस चोटे सनदी नरायनपूर के चोटे सनदी में आए हैं और यहां बेंग साख तोड़ने आए हैं गाइज और देखते हैं आगे मुझे तोड़ना नहीं आता है बस इतना ही तोड़ा हूं तो गाइज यहां बहुत सारे साग हैं देखिए हरे भरे दिख रहे हैं तो हम इसी को तोड़ने आए हैं और घर कर जाएंगे फिर बनाएंगे चटनी और सब्जी कि यहां बुवा तोड़ रही है साग सुर्य उखाड रही है कि अब देख सकते हैं कि अब चलिए बुवा से पूछते हैं कैसा महसूस हो रहा है साग तोड़कर इतना भाजी है कि तोड़ने मजा ही आ जा रहा है हमारे गाउं तरब तो कम मिलता है इधर के इधर की लोगं को तो पता भी नहीं है किसको खाते हैं तो फिर इसले बचा हुआ है मैं कि खाड के लिए हुँ घर में जाकर चाहतूंगी हम् तो गाइज दीस इज ब्रह्मी प्लांट और इसका हम चटनी भी खा सकते हैं सोजी भी बना सकते हैं हमारा तो हो गया गाइज और यहां चाचा चाची लोग छाट रहे हैं ताकि घर जाकर चाटना ना पड़े ऐसा सोचके हम तो घर जाकर चाटेंगे हमारे चोडने का तरीक इस प्रकार है ना डंडा है ना पत्तल है मैं भी तोड़ती हूं यह रहा तो क्या आप लों कभी देखें ऐसा इमली तोड़ने का तरीका लटक जाओ कहां तोड़े कितना तोड़े नीचे गिरा हैं होज भी जाएं यह दिपूली ला रहा है इतना तोड़के इसमें एक कठा करो यह देखो खुब सारा तोड़े हैं निती तो खुस हो जाएगी इमली वाली है वह इमली अरे कौन को लड़की को इमली खाना है दिपू से संपत करें तो गाइज मेरा नंबर नोट कर लिजेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे इमली के लिए ना बापा तो हम फूफा के रूम आ गये हैं और यहां बाबू तो खेल रहा है मस्तमगन है और क्या बताऊं गाइज यहां तो मजे कर रहा है तो देखिए हम लोग एक सुपा भाजी तोड़के लाएं है यह देखो पुरा जड़ से खाड़के लाएं है दीपू तो इसको गुंदस्ता ही बना दिया है और हम अगर पहुंच चुके हैं बाबू तो रूस हो गया रस्ते में आते आते तो अच्छा लगा कि पापस में मिलके हमें फर्स टाइम इसके ठाना गया थे